नमस्ते एवरीवन, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं आज बनाने जा रही हूँ बहुत ही आसान सी रेसिपी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
आज की रेसिपी हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स nariyal ka laddu. ये बहुत ही कम चीज़ों से हम बनाएंगे, दूध, चीनी और सिर्फ नारियल, ना मिल्क पाउडर, ना मावा और ना ही घी। हम ऐसे इसे बनाएंगे फ्रेंड्स। तो मैंने फ्रेश दो नारियल लिया है और इसे दो टुकड़ों में तोड़ ली हूँ और एक से दो घंटे में इसे धूप में रख दी थी फ्रेंड्स, ताकि इसका किनारे अच्छे से छोड़ दे। तो देखिए मैं हल्का हल्का चाकू या चम्मच के सहारे से इसे निकाल लूँगी बढ़िया से। और इसका जो पिछले साइड का ब्राउन कलर का भाग है, इसका छिलका मैं छील लूँगी। इससे नारियल सॉफ्ट बनते हैं। इसका छिलका निकाल देने से, नहीं निकालिएगा तो ख़राब भी दिखते हैं काले काले से, तो निकालना ज़रूरी है। ऐसे छील के निकालिएगा या फिर चाकू से अच्छे से निकाल लीजिएगा फ्रेंड्स। इस दिवाली ये nariyal ka laddu ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स, बहुत ही कम खर्च में बन के रेडी हो जाता है। अगर आप लोग को ऐसा खड़ा नारियल नहीं लेना है तो नारियल का बुरादा ऑनलाइन मिलता है या मार्केट में भी मिलता है फ्रेंड्स, आप लोग वहाँ से ले लीजिएगा नारियल का पाउडर और उससे आप लोग नारियल लड्डू बना लीजिएगा। तो देखिए मैंने अच्छे से इसे छील लिया है। ऐसे करके हमें सारे नारियल को अच्छे से छील लेना है। ये बहुत ही इजी होता है फ्रेंड्स बनाना फ्रेश नारियल। तो देखिए मैंने अच्छे से इसका पिछला वाला भाग छील लिया है ताकि हमारा लड्डू वाइट वाइट दिखे। अब मैं चॉपिंग बोर्ड लूँगी और इसे छोटे छोटे टुकड़े करके मिक्सी में पीस लूँगी ताकि ये इसका पाउडर इजीली बन सके। तो देखिए ऐसे आप लोग को छोटा छोटा टुकड़ा कर लेना है। तो सारे मैंने टुकड़े कर लिए हैं, इसे काट करके अब प्लेट में रख लूँगी और इसे पीस लूँगी। मिक्सी जार छोटा वाला मैंने यूज किया है फ्रेंड्स, दो बार में इसे पीसूँगी। देखिए कितना स्मूथ पेस्ट बना है नारियल। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा नारियल पाउडर अच्छे से पीस चुका है। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल ले रहे हैं। उसके बाद हमें चाहिए फुल फैट वाला दूध। ये मैंने गाय का दूध लिया है फ्रेंड्स, आधा गिलास। ये मलाई वाला है, मैं इसका मलाई भी ले ली हूँ। और सौ ग्राम के करीब मैंने चीनी लिया है, ये दो सौ ग्राम के करीब मिल्क। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद हो तो ज़्यादा या कम भी चीनी कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स मैं इसे अच्छे से दो मिनट मीडियम फ्लेम पे भून लूँगी ताकि इसका जो कच्चापन वाला टेस्ट है ना वो आए ना। तो मैं इसे धीरे धीरे करते हुए सारे नारियल का पाउडर इसमें ऐड कर ली हूँ और अच्छे से इसे धीरे धीरे चला रही हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि पैन छोटा है तो मैं इसे धीरे धीरे चला रही हूँ कि गिरे ना।
तो देखिए ऐसे ही आप लोग को भी चला लेना है, ज़्यादा नहीं भूनना है, बस दो मिनट, ताकि इसका कच्चापन चला जाए। तो देखिए भूनने के बाद हम अपना दूध, मलाई वाला दूध है फ्रेंड्स, मैं इसमें ले ली हूँ ताकि हमारा हम इसमें मिल्क पाउडर नहीं डाल रहे हैं तो अच्छा टेस्ट आए और शाइनिंग भी मिठाई में आए, तो इसलिए मैं इसे मलाई वाला ली हूँ। और इसमें मैं चीनी भी ऐड कर दे रही हूँ, ज़्यादा दूध नहीं डालिएगा फ्रेंड्स, सिर्फ सोखने लायक। तो देखिए मैं इसे चीनी और दूध को अच्छे से चला के चार मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए पका लूँगी। जब हमारा दूध अच्छे से सब सोख कर जाएगा, पक जाएगा, तो पेन छोड़ने लगेगा। तो देखिए अभी मैं चला रही हूँ और ऐसे ही तीन से चार मिनट हमें पका लेना है मीडियम फ्लेम पे। हमारा मुश्किल से मुश्किल छः मिनट लगता है फ्रेंड्स, नारियल का लड्डू बन के तैयार हो जाता है। तो देखिए पेन हमारा हल्का हल्का छोड़ने लगा है। अब गैस को हम ऑफ कर लेंगे और दो मिनट ऐसे ही चलाते हुए इसे ठंडा कर लेने के बाद एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए एक प्लेट में मैं निकाल ली हूँ और ठंडा हो गया है। तो इसका लड्डू बनाना स्टार्ट कर दी हूँ फ्रेंड्स। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। तो देखिए मैंने नारियल का बुरादा साइड में भी रखा था ताकि इसके ऊपर अच्छे से कोटिंग कर सकूं, इससे अच्छा दिखता है। तो देखिए बहुत इजीली बन जा रहा है, आप लोग भी ऐसा बना के ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अभी बहुत ही सॉफ्ट है फ्रेंड्स, क्योंकि हल्का अभी गर्म है, गर्म में ही बनाना पड़ता है, ठंडा हो जाने के बाद अच्छा नहीं बन पाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स कितना इजी है नारियल लड्डू बनाना। अगर आप लोग कभी भी ट्राई ना किए होंगे तो ज़रूर ये मेरी रेसिपी देख के ट्राई कीजिएगा। और वीडियो पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। वीडियो बनाने में मेहनत लगता है, एक कमेंट से मेरा मन खुश हो जाता है पढ़ के, तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और लाइक सब्सक्राइब तो बनता है ना फ्रेंड्स, तो लाइक और सपोर्ट का ज़रूरत है, प्लीज़ लाइक और सपोर्ट कीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स लड्डू हमारा कितना इजीली बन जा रहा है। तो देखिए हमने सारे लड्डू बना के रेडी कर लिए। नारियल का लड्डू कितना प्यारा और कितना सॉफ्ट बना है फ्रेंड्स, आप लोग खुद देख लीजिएगा। एकदम हलवा के जैसा सॉफ्ट बना है, मुंह में जाते ही घुल जाएगा। तो देखिए आप लोग को तोड़ के भी दिखाती हूँ कितना आसानी से टूट जा रहा है। अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा फ्रेंड्स। तब तक के लिए बाय।